Hello guys, welcome to wifistudy.com, one stop destination for all competitive exams, presents The Times of India Vocabulary powered by Vocab24 app. So friends, हम आपके लिए लेके आए हैं I B P O I B P S P O 2017 online test series. जैसा कि आप सभी को पता है कि I B P S P O 2017 का नोटिफिकेशन आ चुका है, तो हमारी जो टेस्ट सीरीज़ है उस, उससे आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स, हमारी टेस्ट सीरीज़ चार पार्ट्स में डिवाइडेड है। Uh, हमारे पास बेसिक टेस्ट सीरीज़ है, प्रो है, एडवांस्ड है और अल्टीमेट है। बेसिक एकदम बेसिक है, जैसा कि नाम से क्लियर है। बेसिक में 30 टोटल टेस्ट हैं, 15 मॉक, 15 सेक्शनल और 10 प्रीवियस ईयर्स पेपर्स भी आप इसमें सॉल्व कर सकते हैं। इसकी प्राइस मनी बहुत ही कम है, 499 में आपको ये ईजिली मिल जाएगी। फ्रेंड्स, हमारा एक बहुत यूनिक फीचर है जिसके आप डायरेक्ट बेसिक से अल्टीमेट पे अपग्रेड कर सकते हैं। किस तरह से? अगर आप 1499 आपको पूरा पे नहीं करना पड़ेगा, आपको जस्ट इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, यानी बेसिक और अल्टीमेट के बीच का डिफरेंस है, वो पे करना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स, अल्टीमेट जो टेस्ट सीरीज़ है वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी, क्योंकि इसमें टोटल टेस्ट भी ज़्यादा हैं, 70 मॉक टेस्ट हैं, उसमें 45 सेक्शनल हैं और प्रीवियस ईयर्स हमने 20 पेपर्स लिए हुए हैं। सो फ्रेंड्स, अभी आप इस ऑफर को ग्रैब कीजिए। इसके अलावा हमने आपके लिए 25% एडिशनल ऑफ रखा हुआ है। फ्रेंड्स, अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं I B P S twenty five, यानी I B P S twenty five ध्यान दीजिए, तो आप एडिशनल 25% ऑफ ले सकते हैं इसमें। सो फ्रेंड्स, आपको सभी को all the best I B P S 2017 के लिए, और आप अच्छे से प्रिपेयर कीजिए हमारी टेस्ट सीरीज़ के थ्रू। सो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट वर्ड, लार्जेस। लार्जेस क्या होता है? जेनरोसिटी इन बेस्टोइंग समथिंग, यानी उदारता, दानशीलता, यानी किसी के प्रति उदार होना, बहुत अच्छा करना, ये आ जाता है लार्जेस में। इसके सिनोनिम्स हैं, देखिए, जेनरोसिटी, लिबरलिटी, म्यूनिफिशियंस और मैग्नानिमिटी। इन सभी का मतलब वही है, यानी उदारता, दानशीलता, किसी के प्रति अच्छा होना, किसी के लिए बहुत अच्छा करना। जेनरोसिटी बहुत कॉमन वर्ड है, लिबरलिटी भी बहुत कॉमन वर्ड है, मैग्निफिशियंस और मैग्नानिटी में मैग्नानिमिटी मैं आपको बोलूँगा ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जो आपको याद रखने चाहिए। एंटोनिम्स देखिए, मेलेवोलेंस, अनचैरिटेबलनेस, अनकाइंडनेस। देखिए ये इसके एंटोनिम्स हो गए। एग्जाम्पल देखते हैं, because of the millionaire's largesse 20 under privilege graduates now have college scholarships. यानी कोई करोड़पति इंसान था, उसका उसकी उसने अपनी उदारता दिखाई, उसने अपनी दानशीलता दिखाई, उसकी वजह से आज 20 ऐसे स्टूडेंट्स हैं, 20 ऐसे ग्रेजुएट्स हैं जिनके पास स्कॉलरशिप है कॉलेज की। तो ये किसकी वजह से हो रहा है? लार्जेस्ट की वजह से हो रहा है। किसकी लार्जेस्ट? यानी उदारता मिलियनेयर की। ओरिजिन है इस वर्ड का लार्जेस्ट, जो जिसको आप large L A R G E S S से भी स्पेल करते हैं, ये एक लैटिन वर्ड से आया है जिसका मतलब है लार्जेस्ट। उसका मतलब क्या है? देखिए, उसका मतलब है अबंडेंट या जेनरस। ये वही मतलब है उदार होना या फिर काफ़ी अच्छा होना किसी के लिए। फ्रेंड्स, ट्रिक से समझते हैं लार्जेस्ट को। लार्ज दिल वाले लार्जेस्ट दिखाते हैं। लार्जेस्ट को आप लार्ज से कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए लार्ज, ये देखिए लार्जेस्ट यानी लार्ज दिल वाले लार्जेस्ट होते हैं, जिनका दिल बहुत बड़ा होता है वो कैसे होते हैं? लार्जेस्ट होते हैं, उदार होते हैं, दूसरों के प्रति बहुत अच्छा करते हैं। जैसे देखिए, अगर ये इसके प्रति अच्छा करेगा तो क्या बोलेंगे हम कि ये इसका दिल क्या है? लार्ज है, या फिर ये कैसा है? लार्जेस्ट दिखाता है, उदारता दिखाता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, Congenitally.
इसका क्या मतलब है? एग्जिस्टिंग सिंस बर्थ या प्रेजेंट फ्रॉम बर्थ, यानी जन्म से ही, जो जन्म से ही मौजूद हो, यानी जो आपने आज एक्वायर नहीं किया है, जो आपके जन्म से ही आपके पास मौजूद है। देखिए जैसे सिनोनिम्स देखिए, जेनेटिकली, बाय बर्थ, नेचुरली या फिर नेटिवली, सभी का मतलब यही है। बहुत कॉमन वर्ड्स हैं, आपको इसमें कुछ नया याद नहीं करने मिलेगा। देखिए एग्जाम्पल देखते हैं। Due to a congenital heart condition that ran in their family, the parents were worried about their unborn child. यानी एक ऐसी हार्ट कंडीशन है, दिल की प्रॉब्लम चल रही थी, दिल की बीमारी चल रही थी, कंजेनिटल थी, जो कि जन्म से चलती आ रही है उनकी फैमिली में, यानी शुरू से चलती आ रही है उनकी फैमिली में। तो इसलिए जो पेरेंट्स थे वो अपने जो अब उनका बच्चा होने वाला है उसके बारे में वरीड थे, उसके बारे में परेशान थे कि उसको भी कहीं वो बीमारी ना हो। क्यों? क्योंकि वो कंडीशन, हार्ट कंडीशन कैसी है? कंजेनिटल, यानी जन्म से चली आ रही है। रिलेटेड वर्ड्स हैं, कंजेनिटल एडजेक्टिव है, इसका मतलब है कंस्टिट्यूटिंग एन एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी जन्मजात। ओरिजिन इसका हुआ है एक लेटिन वर्ड से। लेटिन वर्ड कौन सा है? कंजेनिटस। इसका मतलब ये दो पार्ट में बटा है, कॉम और जेनिटस। कॉम का मतलब है टुगेदर, जेनिटस का मतलब है बर्थ। ट्रिक से समझते हैं फ्रेंड्स। देखिए इंडिया की पॉलिटिक्स हिस्ट्री में कांग्रेस कंजेनिटल है, यानी इंडिया की पॉलिटिक्स हिस्ट्री में जब से इंडिया में पॉलिटिक्स चल रही है तब से कांग्रेस जो है कंजेनिटल है, यानी जन्म से है। यानी कंजेनिटल का मतलब है जब से पॉलिटिक्स हिस्ट्री इंडिया की चल रही है तब से कांग्रेस है। आप सभी को पता है, देखिए जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी इसमें शो किए गए हैं एक फोटो में। देखिए कितने पुराने टाइम की फोटो है, जवाहरलाल नेहरू के टाइम से कांग्रेस लगभग स्टार्ट हुई थी। तो कांग्रेस जो है वो इंडिया में कैसी है? कंजेनिटल। इंडिया की पॉलिटिक्स में कंजेनिटल है। तो कांग्रेस, कॉन्ग, कांग्रेस से आप याद रख सकते हैं कंजेनिटल को। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं फ्रेंड्स, Arbitration. Arbitration का मतलब है the use of an arbitrator या mediator to settle a dispute, यानी अगर कोई लड़ाई झगड़ा हुआ है तो किसी मीडिएटर यानी बीच में किसी इंसान की जरूरत हो जो सारा मामला सुलझाए। इसको क्या कहते हैं? मध्यस्थता। Arbitration का मतलब है मध्यस्थता, यानी बीच के किसी इंसान की जरूरत हो जो दो लोगों के बीच या कई लोगों के बीच को झगड़े को सुलझाए। सिनोनिम्स हैं मीडिएशन, कॉन्सिलिएशन या एडजुडिकेशन। एंटोनिम्स हैं इनडिसीजन। एग्जाम्पल देखते हैं फ्रेंड्स, इसमें इंपॉर्टेंट सिनोनिम है एडजुडिकेशन और कॉन्सिलिएशन, ये आपको याद रखना चाहिए। एग्जाम्पल्स देखते हैं फ्रेंड्स, because जज Peterman has no experience in financial matters, he will never be asked to arbitrate an accounting case. यानी जो पीटरमैन जज था उसको फाइनेंशियल मैटर्स में यानी वित्तीय मामलों में कोई एक्सपीरियंस नहीं था, कोई अनुभव नहीं था, इसलिए he will never be asked to arbitrate an accounting case. यानी अकाउंटिंग केस कोई भी अगर केस आता है तो उसमें उसे बीच में सॉल्व करने के लिए या उस केस के बीच में मध्यस्थता दिखाने के लिए नहीं बोला जाएगा, यानी आर्बिट्रेट करने के लिए नहीं बोला जाएगा। सो फ्रेंड्स, आर्बिट्रेट का मतलब है मीडिएटर। वर्ब फॉर्म्स देखते हैं, आर्बिट्रेट, आर्बिट्रेटेड और आर्बिट्रेटेड। रिलेटेड वर्ड्स हैं, आर्बिट्रेट वर्ब है to settle an argument between two people और groups after hearing the opinions and ideas of both. वही मतलब है। ओरिजिन वर्ड है लैटिन आर्बिटर, इसका मतलब है लैटिन वर्ड है ये आर्बिटर, इसका मतलब है टू जज, वही बात है। ट्रिक देखिए फ्रेंड्स, इसको ट्रिक से समझते हैं। अभी बीच में राशन की लड़ाई Arbitration से आगे बढ़ेगा।
ठीक है, तो देखिए राशन, ये देखिए पीछे R A T I O N ration, और बीच आप इसमें बना सकते हैं। तो अभी अगर बीच में राशन की लड़ाई हो कैसे बढ़ेगी? आर्बिट्रॉन से बढ़ेगी, यानी आर्बिट्रॉन से आगे बढ़ेगी, मतलब आर्बिट्रॉन मतलब मध्यस्थता यानी मीडिएटर होना। तो देखिए Arbitration का क्या मतलब है? टू सेटल अ डिस्प्यूट, कोई ऐसा इंसान आर्बिट्रेटर का यूज लेना जो किसी डिस्प्यूट को या किसी लड़ाई को सॉल्व करे। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं फ्रेंड्स, Uproar. Uproar का क्या मतलब है? परसुएड या someone to not take a particular course of action, यानी किसी को किसी काम न करने के लिए समझाना, किसी को मनाना कि वो कोई काम ना करे। सिनोनिम्स हैं केओस, क्लैमर, फ्रैकास, टर्मोइल और बैडलैम। इसमें टर्मोइल और फ्रैकस बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं फ्रेंड्स। एंटोनिम्स देखिए कामनेस, हार्मनी और पीस। एग्जाम्पल देखते हैं इसका, the town was in uproar over the purpose to jail to build a jail. The town was in uproar over the proposal to build a jail, यानी जो गांव था वो इस बात से सहमति नहीं दे रहा था, यानी वो क्या समझा रहा था कि आप जेल मत बनाइए गांव में, गांव में जेल बनाने के प्रपोजल को ना करने के लिए समझा रहा था। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड देखिए, रिलेटेड वर्ड्स देखते हैं। अप्रोरियस, ये एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब है कोलाहलपूर्ण। अप्रोरियसली एडवर्ब है, कोलाहल करते हुए। ओरिजिन इसका डच वर्ड Uproar से हुआ है, जिसका मतलब है रिवॉल्ट या uprising, having been compounded from op, up and roar, motion, confusion. Friends trick से समझते हैं Uproar को। देखिए लायन के रोर करने से Uproar हो जाता है, Uproar हो जाता है। तो Uproar में रोर होता है, आप सभी को पता है रोर मतलब शेर दहाड़ता है, तो उसके लायन के रोर करने से Uproar हो जाता है, यानी जब लायन रोर करता है, शेर दहाड़ता है, तो वो एक एक तरह का इंडिकेशन देता है कि आप उसकी तरफ मत आइए, ये काम मत कीजिए, यानी शेर को परेशान मत कीजिए। शेर शेर जो है रोर करने से Uproar करता है, रोर करने से Uproar हो जाता है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं फ्रेंड्स, Prod, stimulate और persuade someone who is reluctant और स्लो टू do something, यानी किसी कोई किसी इंसान को किसी काम को करने के लिए उकसाना, किसी इंसान को जो धीरे है या उस काम में उस, उसका इंटरेस्ट नहीं है, नॉलेज नहीं है, उसको वो काम करने के लिए उकसाना, यानी उकसाना होता है Prod का मीनिंग। सिनोनिम्स देखिए, स्टिमुलेट, स्टिर, राउज और प्रॉम्प्ट। प्रॉम्प्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, प्रॉम्प्ट आप सभी को पता भी होता है वैसे। एंटोनिम्स देखिए, डिस्करेज, डिसुएड और रिप्रेस। रिप्रेस भी अच्छा वर्ड है। एग्जाम्पल देखिए, you need a gentle prod to remind you that life is only what you make it, यानी आपको एक Prod की हमेशा ज़रूरत होती है। Prod मतलब आपको कोई ना कोई ये बताता रहे, आप इस चीज़ की उकसाता रहे, इस चीज़ की ज़रूरत होती है हमेशा। किस चीज़ की? कि life is only what you make it, यानी लाइफ वही है जो आप इसे बनाते हैं, यानी आपकी ज़िंदगी आप, आप ही के हाथ में। ये आपको बताने के लिए क्या चाहिए होता है, एक उकसाने की, यानी कोई आपको ये समझाए, परसुएड करे, इस चीज़ की ज़रूरत होती है। तो Prod करना मतलब उकसाना या समझाना। वर्ब फॉर्म्स देखिए, Prod, प्रॉडेड, प्रॉडेड। ट्रिक से समझते हैं फ्रेंड्स। देखिए गोलमाल मूवी आपने सभी लोगों ने देखी होगी, जिसमें ये चारों कैरेक्टर्स थे। देखिए गोलमाल मूवी में शर्मन जोशी, यानी ये शर्मन जोशी अरशद वारसी को, यानी इसको रॉड से देवगन को मारने के लिए Prod करता है। देवगन कौन है? अजय देवगन। तो फ्रेंड्स आप सभी ने आप सभी ने ये सीन देखा होगा, आप सभी को याद भी होगा कि तो शर्मन जोशी अरशद वारसी को देवगन को रॉड से मारने के लिए Prod करता है। देखिए Prod को आप रॉड से याद रख सकते हैं, रॉड से मारने के लिए Prod करता है, रॉड ये रहा।
तो रॉड से मारने के लिए Prod करता है नहीं, उकसाता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, Adrift नाउन है, इसका मतलब है विदाउट पर्पस, डायरेक्शन और गाइडेंस, यानी दिशाहीन, डामाडोल, बिना किसी दिशा के या बिना किसी पर्पस के चले जाना, बिना किसी दिशा में चले जाना। सिनोनिम्स देखिए, अनगाइडेड, पर्पसलेस, डायरेक्शनलेस। एंटोनिम्स है पर्पसफुल और डिटरमाइंड। डायरेक्शनलेस और अनगाइडेड, पर्पसलेस तीनों ही सिंपल वर्ड्स हैं, मैं आपको कहूँगा इसमें आपको कुछ नया याद करने के लिए नहीं मिल रहा है। एग्जाम्पल देखिए, the adrift policies of the company left it in an abysmal state. तो कंपनी की जो Adrift पॉलिसीज थी, यानी दिशाहीन पॉलिसीज थी, यानी कैसी भी एब्रप्ट पॉलिसीज थी, वो कंपनी को एक ऐसी स्टेट में छोड़ देती है जहाँ से कंपनी को प्रॉब्लम हो रही है। तो कंपनी की Adrift पॉलिसीज कंपनी को दिशाहीन स्टेट में छोड़ देती है। ट्रिक से समझते हैं फ्रेंड्स, अच्छा ऐड बनाने के लिए Adrift नहीं होना चाहिए। देखिए Adrift में ऐड आ रहा है, ठीक है, तो देखिए जैसे कि ये राजस्थान टूरिज्म का एड्स आप सभी ने देखा होगा, काफ़ी अच्छा ऐड है राजस्थान को प्रमोट करने के लिए। तो अच्छा ऐड बनाने के लिए Adrift नहीं होना चाहिए। Adrift नहीं होना चाहिए मतलब दिशाहीन नहीं जाना चाहिए, यानी दिशा नहीं भटकनी चाहिए। आपकी स्क्रिप्ट अच्छी हो, यानी अच्छा ऐड तभी बनेगा जब आप Adrift नहीं होंगे। तो अच्छा ऐड, ऐड से आप लिंक कर सकते हैं किसको, Adrift को। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं फ्रेंड्स, Charade का मतलब है an absurd pretence intended to create a pleasant और रिस्पेक्टेबल अपीयरेंस, यानी प्रहसन या स्वांग, यानी एक तरह से बहरूपिया बन जाना, यानी कोई रूप धारण कर लेना ताकि आप किसी को कुछ प्रिटेंड करें, ठीक है। तो प्रहसन, प्रहसन या स्वांग यानी कोई रूप धारण कर लेना मतलब है Charade का। सिनोनिम है फार्स, ट्रेवेस्टी, प्रिटेंस, मैस्क्यूरेड और शैम। मैस्क्यूरेड, प्रिटेंस, ट्रेवेस्टी मैं आपको बोलूंगा इंपॉर्टेंट वर्ड। एंटोनिम्स देखिए, ऑनेस्टी, रियलिटी, ट्रुथ। एग्जाम्पल से समझते हैं, देखिए, the put on a convincing charade to keep her away from knowing about the surprise party. तो कुछ लोगों ने एक लड़की को किस बात से अनअवेयर रखा या कि एक सरप्राइज पार्टी हम थ्रो कर रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया है, एक कन्विंसिंग यानी जिस पे यकीन कर लिया जाए ऐसा Charade यानी रूप धारण कर लिया, यानी ऐसा रूप बहरूपिये का रूप धारण कर लिया इस तरह से कि यानी उन्होंने सरप्राइज पार्टी के बारे में इनडायरेक्टली बताया नहीं। इसका ओरिजिन एक फ्रेंच वर्ड से हुआ है जिसका मतलब है कॉन्वर्सेशन, ठीक है। ट्रिक देखिए फ्रेंड्स, फर्जी चार रेड मार के सीबीआई Charade करती है। तो सीबीआई चार रेड से आप इसको लिंक कर सकते हैं। तो देखिए फर्जी चार रेड मार के, रेड कौन मारता है, सीबीआई। तो सीबीआई रेड मार के Charade करती है, यानी देखिए रूप धारण करके रेड मारती है, पता नहीं चलता है कि ये सीबीआई है नहीं है, तो फर्जी रेड है वो, ठीक है। तो फर्जी चार रेड मार के सीबीआई Charade करती है, चार रेड Charade याद कर सकते हैं आप इससे। नेक्स्ट वर्ड देखिए, Tentative, एडजेक्टिव है, इसका मतलब है नॉट सर्टेन और फिक्स्ड, प्रोविजनल यानी संभावित, जिसका हो भी सकता है जो चीज़ और नहीं भी हो सकती, यानी डाउटफुल है जिसका होना, संभावित, अनिश्चित, जिसका कुछ फिक्स पता नहीं है। सिनोनिम्स देखिए, प्रोविजनल, अनकन्फर्म्ड, अनसेटल्ड और इनडेफिनिट, सभी इजी हैं, आपको पता होते हैं। एंटोनिम्स देखिए, सर्टेन, कंक्लूसिव, डिसाइसिव, डेफिनेट और फाइनल। एग्जाम्पल से समझते हैं friends, economist warn the government to not get excited about the tentative signs of economic recovery, यानी जो इकोनॉमिस्ट थे वो क्या अर्थशास्त्र अर्थशास्त्री थे, वो क्या गवर्नमेंट को क्या वार्न करते हैं, किस चीज़ से सचेत करते हैं कि वो जो इकोनॉमिक रिकवरी हो रही है उसके बारे में कोई ऐसी संभावित बात ना बोले, मतलब इकोनॉमिक रिकवरी डेफिनेट नहीं है, फिक्स नहीं है कि हो रही है या नहीं हो रही है। तो Tentative का मतलब है जो चीज़ संभावित होती है जिसका कुछ फिक्स पता नहीं होता है। एडवर्ब है टेंटेटिवली, अस्थायी तौर से। इसका एक लैटिन वर्ड टेंटेर से ये आया है, इसका मतलब है to attempt and its original meaning was attempted, provisional और एक्सपेरिमेंटल। देखिए इसका मतलब भी यही है, which eventually led its meaning to not fully worked out और डेवलप्ड। इसका मतलब फाइनली क्या निकल के आता है, नॉट फुली वर्कड आउट और डेवलप्ड, जिस पे पूरी तरह से काम नहीं हुआ है, मतलब जो संभावित है, मतलब काम हुआ भी है नहीं भी हुआ है बीच में। ट्रिक देखिए इसकी, टेन डेट देने के बाद भी एग्जाम Tentative है। टेन डेट, टेन डेट से आप याद कर सकते हैं किसको, Tentative. तो देखिए जैसे मान लीजिए I B P S S O two thousand seventeen की Tentative डेट्स अभी आ चुकी हैं, ठीक है, कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अब होगा, एडमिट कार्ड तब आएंगे, ये तब होगा, ये तब होगा, ये तब होगा, इस तरह से इंटरव्यू डेट्स कब आएंगी वगैरह वगैरह। तो ये Tentative डेट्स हैं जो पहले ही आ जाती हैं कैलेंडर में पिछले साल ही। तो ये क्या है, टेन डेट्स देने के बाद भी एग्जाम क्या है, Tentative है, यानी संभावित है, हो सकता है ये डेट्स कल को चेंज हो जाएं, तो पूरी गारंटी नहीं है। तो टेन डेट्स देने के बाद भी एग्जाम Tentative है, इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए, Farcical. Farcical एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब देखिए रिलेटिंग टू और resembling farce specially because of absurd और रिडिकुलस एस्पेक्ट्स, यानी हास्यास्पद, यानी हंसाना, यानी आ, कुछ ऐसा वेश धारण कर लेना या कुछ ऐसा काम करना जिससे सामने वाले को हंसी आए, हंसी से रिलेटेड वर्ड है Farcical, हास्यास्पद। सिनोनिम देखिए, कॉमिकल, प्रीपॉस्ट्रस, ल्यूडिक्रस, एब्सर्ड और नॉनसेंसिकल। तो देखिए प्रीपॉस्ट्रस आपके लिए इंपॉर्टेंट वर्ड है, कॉमिकल आपको सभी को पता होता है, और ल्यूडिक्रस इंपॉर्टेंट वर्ड है जो आपको याद रखने चाहिए। एंटोनिम्स देखिए, सेंसिबल, सीरियस और अनफनी। एग्जाम्पल देखिए, the actor was tired of playing farcical roles and asked his manager to find him serious work. तो देखिए एक्टर जो था, जो भी अभिनेता रोल प्ले कर रहा था, वो काफ़ी हास्यास्पद यानी कॉमेडी कैरेक्टर्स प्ले कर रहा था, और उसने अपने मैनेजर को बोला कि अब उसको कुछ सीरियस काम करना है, यानी कोई सीरियस कैरेक्टर प्ले करना है। तो Farcical का मतलब कॉमिकल या फिर हास्यास्पद। रिलेटेड वर्ड है फार्सिकली, एडवर्ब है हास्यास्पद रूप से। ट्रिक देखिए फ्रेंड्स, बिना बात ही कई मूवी में पारसी लोगों को Farcical दिखाते हैं। तो देखिए Farcical और पारसी लोग, ठीक है, तो पारसी Farcical से आप लिंक कर सकते हैं। तो देखिए जैसे आपको ये एक मूवी के बारे में यहाँ पे बताया गया है, ये मूवी है पेस्टोनजी, जो नेशनल अवार्ड फिल्म है। देखिए इसमें अनुपम खेर और नसीरुद्दीन शाह है। नसीरुद्दीन शाह इसमें पारसी कैरेक्टर दिखाया है और काफ़ी फनी ये कॉमेडी कैरेक्टर था। तो देखिए बहुत सारी मूवीज़ में ऐसा किया जाता है, पारसी कैरेक्टर जब भी होता है तो वो काफ़ी कॉमिकल होता है। तो देखिए बिना बात ही कई मूवीज़ में पारसी लोगों को Farcical दिखाते हैं, Farcical दिखाते हैं किनको, पारसी लोगों को। तो पारसी से आप इसको लिंक कर सकते हैं।
नेक्स्ट वर्ड देखिए फ्रेंड्स, Rigmarole. Rigmarole एक नाउन है। Rigmarole का क्या मतलब है देखिए, a lengthy and complicated procedure, a complex and sometimes ritualistic procedure, नीरस और निरर्थक क्रिया। यानी आपने कोई काम किया जिसका कोई रिजल्ट नहीं निकला, बहुत बड़ा काम है, नीरस है, जिससे कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है, ऐसा कोई काम, कॉम्प्लेक्स काम, कोई ऐसा जो आपको करना पड़ रहा है, इसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। देखिए सिनोनिम्स हैं फस, बेफल गैब, डबल टॉक और गिबरिश। तो देखिए गिबरिश, डबल टॉक और बेफल गैब मैं बताऊंगा आपको, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं। Jill deleted the password on her phone to avoid the rigmarole of typing in the code every time she wanted to use the phone. तो जिल ने क्या किया, जब भी उसे फ़ोन यूज़ करना पड़ता है तो उसे पासवर्ड लगाना पड़ता है, लेकिन वो ये Rigmarole को अवॉइड करना चाहती है। Rigmarole मतलब ये, ये प्रोसेस को, ये काम जो कुछ फ़ायदेमंद नहीं है, बार बार वो टाइप करना पड़ रहा है उसे कोड। तो Rigmarole का मतलब ऐसा काम जो निरर्थक है, किसी इसका कोई यूज़ नहीं है। इसका ओरिजिन देखिए कैसे हुआ है, an alteration of ragman roll originally denoting a legal document recording. तो यहाँ से इसका देखिए एक इसका ओरिजिन हुआ है। In the eighteen century it resurfaced in writing as rigmarole with the meaning. तो इसका क्या मतलब निकला Rigmarole का, आप तो ये देख लीजिए, a succession of confused, meaningless और फुलिश स्टेटमेंट्स। ठीक है, तो ऐसे स्टेटमेंट जो कैसे हैं, कंफ्यूज्ड हैं, मीनिंगलेस हैं, फुलिश हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ट्रिक से समझते हैं इसको। देखिए Rigmarole को ऐसे लोगों के रोल से इंडियन गवर्नमेंट का काम Rigmarole बन गया है। तो देखिए जैसे कि फिगर में दिखाया गया, ये इसको रिश्वत दे रहा है कॉप को, ये आदमी इस पुलिस वाले को रिश्वत दे रहा है। तो देखिए ऐसे लोग हैं नहीं, ऐसे लोगों के काम से, ऐसे लोगों के रोल से, रोल देखिए ऐसे लोगों के रोल, तो रोल से आप याद रखेंगे किनका रोल, ऐसे लोगों का रोल जिनकी वजह से गवर्नमेंट का काम कैसे बन गया Rigmarole, यानी सरकार काम ही नहीं कर रही है एक तरह से, सरकार के काम को काफ़ी ऐसा निरर्थक या नीरस काम माना जाता है सरकार का। सरकार पर विश्वास लोगों का उठ गया है, क्यों? ऐसे लोगों के रोल से जो लोग रिश्वत लेते हैं या करप्शन फैलाते हैं। सो फ्रेंड्स ये थे आज के वर्ड्स। आइए एक बार इनको रिवाइज कर लेते हैं। Largesse का मतलब है उदारता, Congenitally का मतलब है जन्म से, Arbitration का मतलब है मध्यस्थता, Uproar है न करने के लिए किसी को समझाना, Prod है उकसाना, Adrift है दिशाहीन, डामाडोल या किसी भी दिशा में, Charade है प्रहसन यानी प्रिटेंड करना, Tentative है संभावित जिसका कुछ पता ना हो, अनिश्चित, Farcical है हास्यास्पद, कॉमेडी, और Rigmarole है नीरस और निरर्थक प्रतिक्रिया। So friends now welcome the question of the day जो आप लोगों के लिए था सॉल्व करने के लिए। When it was discovered that he faked his death, they needed to dash the body to see who was buried there. तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो करेक्ट आंसर है, पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। इसका करेक्ट आंसर है डिसइंटर। डिसइंटर जो कि फोर्थ वर्ड है। अब सभी को एक एक बार इसको देख लेते हैं कि क्वेश्चन क्या है और सारे वर्ड्स का मीनिंग देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या था, व्हेन इट वाज डिस्कवर्ड, जब ये पाया गया that he faked his death, कि उसने अपनी मौत का मौत को झूठा बतलाया, यानी वो मरा नहीं था, उसने अपनी डेथ को क्या किया, फेक किया, झूठा बताया। They needed to dash the body, उनको बॉडी के साथ क्या करना पड़ा, to see who was buried there. तो देखिए जो इंसान ने अपनी डेथ को फेक किया, यानी झूठ झूठ बोला कि मैं मर गया हूँ, इसकी डेथ जो है वो उसकी फेक न्यूज़ फैल गई, तो पुलिस को या जिनको भी ये काम करना पड़ा, बॉडी को देखना पड़ा कि कौन वहाँ पे बरी किया गया था, यानी दफनाया कौन गया था, ये देखना पड़ा, ठीक है ना। तो पहले तो अगर दफनाया उस इंसान को नहीं गया, जैसे ये न्यूज़ पता चली कि वो इंसान जो मरा है वो सही इंसान नहीं है, तो देखने देखना पड़ा पुलिस को कि किसे दफनाया गया था, ठीक है। तो डिसेंटर का मतलब यही होता है खोद कर निकालना, जनरली खोद कर शव निकालना ही होता है, तो मैं यहाँ पे यही लिख देता हूँ, खोद कर शव निकालना, ठीक है। तो जब भी खोद कर शव निकालना है, खोद कर निकालने का वर्ड कहीं भी आएगा तो वो होता है डिसेंटर। तो यहाँ पे जो करेक्ट वर्ड आएगा वो क्या आएगा फ्रेंड्स, डिसेंटर। तो उन्हें बॉडी को खोद कर निकालना पड़ा या वहाँ पे उस जगह को खोदना पड़ा देखने के लिए कि वहाँ पे दफनाया किसे गया है। फ्रेंड्स बाकी वर्ड्स देखते हैं और बाकी क्यों नहीं है ये भी रीजन देखते हैं। तो रेसिंड का मतलब क्या होता है? रेसिंड का बेसिकली जो मतलब होता है वो होता है रोकना। कभी कभी उसको रद्द करने से भी यूज में ले सकते हैं, जैसे मैच रद्द कर दिया, कोई मीटिंग रद्द कर दी। बाकी जनरली किसी काम को रोकना, जैसे करने जा रहा था मैं कोई काम और मैंने रोक दिया, रद्द कर दिया, उसका मतलब होता है रेसेंट। तो यहाँ पे रद्द तो नहीं किया है, यहाँ पे तो हम बॉडी को खोदने के लिए, मतलब शव पता करने के लिए कौन है अंदर, खोदना पड़ रहा है, तो रोकना नहीं आएगा। अपोस्टेटाइज फ्रेंड्स देखिए क्या होता है, अपोस्टेटाइज का मतलब जनरली जो होता है परिवर्तन होता है, और फिर भी डेफिनेट मतलब होता है इसका धर्म परिवर्तन। जनरली ये धर्म के साथ ही यूज में लिया जाता है। जब आप धर्म परिवर्तन कर रहे हैं किसी चीज़ का, तो यहाँ पे धर्म परिवर्तन ऐसा कुछ वर्ड है नहीं। टर्गी वर्सेट का क्या मतलब है फ्रेंड्स? जनरली इसका मतलब होता है किसी चीज़ के लेके बहाना करना, मना करना, के जैसे झूठ बोलना, बहाना करना, या फिर कुछ ऐसा हो सकता है कि दोहरी बातें करना, जब आपकी बातें आप डबल बातें करें कि ये भी हो सकता है वो भी हो सकता है, ठीक है। तो टर्गी वर्सेट भी यहाँ पे नहीं होगा, इसलिए क्लियर है कि डेफिनेटली इसका आंसर डिसेंटर होगा, जिसका मतलब है खोद कर निकालना। So friends, next let's now welcome the question of the day which are there for you people to solve. The thieves dash as gas company employees so they can get inside your home. चार ऑप्शंस हैं, मिफ, मैस्क्यूरेड, कॉर्डन और बॉगल। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कीजिएगा। You can give the answer via commenting on this video. So friends, thank you for watching. I hope you liked all the words that I told you. You can like, share and comment on the video. Thank you friends.